दोस्तों, इनकम टैक्स इंडिया के द्वारा आईटीआर फॉर्म नोटिफाई कर दिए गए हैं। जी हाँ, फेब 23 में ही आईटीआर फॉर्म नोटिफाई कर दिए गए हैं आपके फाइनेंशियल ईयर 22-23 के, यानी कि असेसमेंट ईयर 23-24 के आईटीआर फॉर्म्स नोटिफाई हो चुके हैं विथ एक्नॉलेजमेंट, जो कि आपको स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे जो है for opening portion for the figures letter 22 यहाँ पे सब्सटीट्यूट हो गया है 23 and for in sub rule 5 figures 21 sub rule substitute हो गया है 22। इन फॉर्म्स को डिटेल में हम डिस्कस करेंगे, साथ ही इनकम टैक्स इंडिया से भी रिक्वेस्ट करेंगे कि जल्दी ही एफ ए क्यूज़ भी रिलीज़ किए जाएं इन I T R form से जुड़े। ठीक है, तो I T R filing के फॉर्म्स आपके साथ डिटेल में बाद में डिस्कस किए जाएंगे। ये फॉर्म्स जो हैं नोटिफाई हो चुके हैं। आईटीआर फाइलिंग की जो ड्यू डेट है आपकी 23-24 के लिए वो है 31 जुलाई, नॉन ऑडिट केसेस वालों के लिए 31 अक्टूबर के ऑडिट केसेस वालों के लिए, और belated and revised ITR filing की डेट है 31 दिसंबर। न्यू टैक्स रेजीम के अंदर भी बहुत इंपॉर्टेंट चेंज किए गए हैं, जिसमें कि आपको वहाँ पे रिबेट दे करके 7 लाख तक की आपकी जो इनकम है उस पर आपका कोई भी टैक्स लागू नहीं होगा। ठीक है, वो रिबेट आप ले सकते हैं। इसके अलावा आपके टैक्स रेट्स में भी चेंजेस कर दिए गए हैं और ये सब न्यू टैक्स रेजीम के अंदर किए गए हैं, जो कि ऑलरेडी हम आपके साथ डिटेल वीडियो डिस्कस कर चुके हैं। जो ओल्ड टैक्स रेजीम है उसमें कोई भी बदलाव नहीं हुआ है। तो ये इम्पोर्टेंट जो चेंजेस हैं वो आपके इनकम टैक्स के अंदर हुए हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं इम्पोर्टेंट, अ, जो चेंजेस हुए हैं उनके साथ। तब तक के लिए आपके लिए एक छोटा सा अपडेट था आईटीआर फॉर्म्स का।